संसत के सामने मेरे साथी नित्यानन जी ने पेश किया, तब थोड़ा सोर सराबा भी हुआ, कुछ मान्यवर सदस्यों ने मुद्दे उठाए थी, कि ये विधैक जो लेकर आये हैं, वो ऐसे ही सदन चलाओ तो अच्छा रखता है, वो विधैक लाने का अधिकार नहीं है, संविधान के तहट संसत की कॉंपिटन्सी पर भी सवाल उठाए गए हैं, और दूसरा ये मुद्दा उठाया गया है, कि ये विधैक जो लेकर मैं इस सदन के सामने उपस्तित हुआ हूँ, वो विधैक सुप्रिम कौट के जज्जमेंट के भावनाओं के विरुद है, माने वर सबसे पहले मैं यह दोनों चीजों का बहुत डिटेल जवाब देना चाहता हूँ, क्योंकि उस वक्त जब मैं खड़ा हुआ, विपक्स का मूड सुनने का नहीं थे, आज कुछ अच्छ अभी मूड डिकता है, तो माने वर जब तक कॉंपीटन्सी का सवाल है, संग राज्येट्षित्र का प्रसासन संविधान के भाग आठ में उल्लकित प्रावधानों के तहट आता है, अनुचे 249 से 242 तक इसकी कारे रिती को संविधान में वर्नित किया गया है, और अनुचे 249 के ए ए में विशेश प्रावधान किये गए हैं, जिसके तहट दिल्ली विधान सभा सही एक संग सासित प्रदेश है, तो दिल्ली ना तो पूर्ण राज्य है, ना संग सासित प्रदेश है, ना संग सादित प्रदेश विध एसेमली, क्यूंकि ये राजदानिक शेत्र है, इसको ध्यान में रखते हुए, 239 ए में इसका एक विशेश प्रावधान संभीधान के तहट किया गया है, इसकी डिटेल बात मैं बाद में बताऊंगा, अब कहा कि भारत सरकार को इसके बारे में कानून बनाने का अधिकार नहीं है, ऐसा विशेश कुछ सदस्यों के द्वारा रखा गया, मैं इस सदन का ध्यान अनूच्छे 249 ए ए 3 बी की तरब दिलाना चाहता हूँ, 249 ए ए 3 बी बहुत स्पष्ट है, इसके तहट इस संसत को दिल्ली संग राज्यक्षित्र या इसके किसी भी भाग के बारे में उससे संबंधित किसी भी विशय पर कानून बनाने का पूर्ण अधिकार प्राप्त है, इसलिए कुछ सदस्यों ने जिस बात को इंट्रोडिक्षन के वक्त यहां उठाने का प्रयास किया था, मेरा दाई तो बनता है, उस वक्त महुल ठीक नहीं था, तो आज इसका मैं धंग से जवाब दूँ, मानिवर कुछ सदस्यों ने ये भी कहा, हाथ में सुप्रीम कौट के जज्जमेंट रख कर, कि ये सर्वोच अधालत के आदेश के उलंगन करकर इसको लाया गया है, मैं वो सभी सदस्यों को विनंती करना चाहता हूँ, कि आपने सर्वोच अधालत के आदेश का अपने मनपसंद हिस्सा ही पड़ा है, कि जब सर्वोच अधालत के आदेश को सदन में कोट करते हैं, तो संपून आदेश का अध्यान होना जरूरी है, उसका दूसरा हिस्सा भी पार्दर सिता के साथ सदन के सामने रखना चाहिए, खेर जिनोंने नहीं रखा, नहीं रखा, मैं रख देता हूँ मानेवर, मैं सपश्टता करना चाहता हूँ, कि ये विध्यक जो है, इसमें सर्वोच अदालत के नीने को जो उन्होंने रिफर किया है, उसके पेरा 86, पेरा 95 और विशेश करकर पेरा 164 एप की और मैं ध्यान आकरसित करना चाहता हूँ, उसमें सपश्टता से कहा है कि संसत को 239AA के तहथ दिल्ली संग राज्यक शेत्र के किसी भी विशाई पर कानून बनाने का अधिकार है, ये अदालत ने अपने जज्जमेंट के अंदर बहुत सपश्ट कर दिया है, मानिवर, अब मैं थोड़ा विधेग पर बात करना चाहूंगा, दिल्ली शाषन इसकी एक अधियासित प्रुष्ट भूमी है मानिवर, दिल्ली की स्थापना 1911 में अंग्रेजों के साषन के द्वारा महरली और दिल्ली दो तहसिलों को पंजाब प्रांच से अलग करकर बनाई गई, 1919 और 1935 में बृटिश सरकार ने चीप कमिश्णर प्रोविंस के नोटिफिकेसन किया और दिल्ली को चीप कमिश्णर प्रोविंस के तरह रखा गया, आजादी के बाद पट्वी सितारमयया समिती ने दिल्ली को राज्यस्तर का दरज्जा देने की सिफारिस की थी हाला कि जब सिफारिस संविधान सभा के समक साही मेरा विपक्स के सदस्यों को विनम्रता से अनुरोध है कि इस बात को जरादी घौर से सुनेगा पट्टाभी सितारमया समिती की सिफारिस जब सदन के सामने आई तब पंडिट जवालाल नहरूजी, स्रिमान सरदार पटेल, राजा जी, राजेंद्र परसाद और डाक्तर आम्बेरकर जैसे नेताओं ने इसका विरोध किया कि ये उचीत नहीं होगा कि दिल्ली को पूर्ण राज्य का दरज्जा दिया जाए, मैं फीर से एक बार रिपीट करता हूँ, किस-किस ने विरोध किया था, पंडित नहरू ने किया था, सरदार पटेल ने किया था, राजा जी ने किया, राजिंद्र परसाद जी ने किया, और आम्बेरकर जी ने भी इसका विरोध किया थ और उस वक्त पंडित नहरूद जी के एक चर्चा के हिस्से को मैं सदन के सामने रखना चाहता हूँ दो साल पहले सदन एक समिती सितारमया समिती की नियुक्ति की और अब जब रिपोर्ट आया है तब दुनिया बदल गई है भारत बदल गया है और दिल्ली काफी हद तक बदल गई है इसलिए दिल्ली में हुए इन परिवर्तों की परवा किये बगर उस समिती की सिफारिसों को स्विकार नहीं कर सकते और स्विकार करना वास्तविक्ता से पूरी तरव मूँ मोड लेना होगा एक समय तो नहरू जी ने संविदान सभा के सदस्यों को यहां तक कहा कि चुकी नई दिल्ली में तीन चोथा इसंपती केंडर सरकार की है इसलिए तरक संगत यही होगा कि इसको केंडर के अधीन रखा जाए बाद में जब अंबेड कर जी ने समापन किया तब उन्होंने कहा जहां तक दिल्ली का सवाल है हमें ऐसा लगता है कि भारत की राजदानी के रोप में सायधी किसी स्थानिय प्रसासन को मुक्त अधिकार यहां दिये जा सकते हैं सम्यूप्त राज्य अमेरिका और उस्टेलिया में जो राजदानीक एक्षेत्र है इसकी मिसाल भी उन्होंने वहां दी और उन्होंने कहा कि इसके लिए एक अलग व्यवस्ता करनी चाहिए और सम्विधान सभा में इस पर जोड़ना चाहिए खेर मैं इसलिए कहता हूँ कि आप जिस चीज का विरोध कर रहे हैं यह सिफारीश की स्की थी यह आपको मालूम होना चाहिए यह पंडित नहरू की सिफारीश थी मानेवर मैं उसके बाद में 1991 में सी स्टेट एक्ट के द्वारा दिल्ली को विधान सभा दी गई परन्तु 56 में राज्य पुनगठन आयोग की सिफार्योसो पर दिल्ली की विधान सभा हटा कर उसको संगराज्य गोसित किया गया लगबग तीन दसक तक ये विवस्ता चलती रही 87 में सरकारिया कमिटी वनी जो बाद में बाला कृष्णन कमिटी के रुप में जानी गई और 91 में 79 वा संविधान संसोधन किया गया और इसके बार दिल्ली राजदानी राज्यक्षेत्र सासन अधिनियम 1991 जिसमें मैं आज संसोधन लेकर आया हूँ इसको इस महान सदन ने पारीद किया गया और वो ही विधैक के अंदर संविधान संसोधन के अंदर 239 एये जिसका मैंने जिक्र किया उसमें इस संसत को गाजदानी क्षेत्र के किसी भी हिस्से के लिए और किसी भी कार्य के लिए कानून बनाने के लिए संपून अधिकार सं सब्सद को देने का काम किया गया है मानेवर समस्या कहां से समाप शुरू हुई 1993 से वियोस्ता चलिया रही थी कभी भारतिय जनता पार्टी सत्ता में आई कभी कॉंग्रेस पार्टी ने सासन किया कभी उपर कॉंग्रेस का सासन था तब हमारी सरकार थी तो कभी उपर कॉंग् सा अधिकार हथ्याने की नई थी सेवा करने की कॉंग्रेस पार्टी ने भी भाजपा के साथ जगड़ा ने किया भाजपा ने भी कॉंग्रेस सरकार के साथ जगड़ा ने किया और बहुत अच्छे से चल रहा था कोई डिस्प्यूट नहीं कोई जगड़ा नहीं 1915 में स्थिती बडली और यहां एक ऐसे दलकी सरकाराई जिसका मकसद मुझे कोई जिजक नहीं है कहने में जिसका मकसद सेवा करना है ही नहीं जगड़ा करना है मानने अध्यक्जी अनेक पाइटियों के मुख्यमंत्री रहें अनेक पाइटियों की मिली जूली सरकार रही सूद्धरूप से सरकार रही मगर राश्ट्र सेवा करने में और जन सेवा करने में किसी भी पाइटी को कोई दिक्कत नहीं आई मैं बाद में बात करूंगा क्या दिक्कत है उसकी भी डिटेल बात करूंगा प्रोब्लेम क्या है प्रोब्लेम ट्रांसपर पोस्टिंग के अधिकार का नहीं है विजिलन्स को कंट्रोल में लेकर बंगला जो बना दिया है इसका सत्य चुपाना है जो ग्रश्टाचार हो रहा है इसका सत्य जुपाना है मान्यवर मान्यवर उसके बाद में पंद्रा में अचानक ही दिल्ली राजय सरकार ने एक विशए सरकूलर निकाला जिसमे उन्होंने टांसपर पोस्टिंग के अधिकार अपने हात में लिये केंद्र सरकार ने एक नोटिफिक्रिशन निकाला उसको हाइकॉट में चैलेंज किया गया हाइकॉट का फैसला केंद्र सरकार के पक्स में आया इसको सुप्रीम कॉट में चैलेंज कर दिया गया उसमें खंडित जनादेश आया फिर सम्विधान पीट बनी सम्विधान पीट कुछ फैसले करकर नीचे फिर से दो ज़जों की बेंच को दिया उसमें भी सहमती नहीं बन पाई और फिर से समविधान बनी जिसने अभी अभी फैसला दिया मानेवर वो जो इंटरपीटेशन है उन्होंने कानूनी और मॉरल दुरुष्टी से नहीं किया उन्होंने इंटरपीटेशन कानून की स्थितियों का करते हुए यह कहा है कि फिर भी दिल्ली देश की संसत को और भारत सरकार को दिल्ली संग राज्यक्षेत्र के लिए हर प्रकार का कानून बनाने का अधिकार है वो अधिकार का उपयोग करकर एक वट हुकम एक नौटिफिकेशन निकाला गया और वो नौटिफिकेशन इसलिए निकालना पड़ा कि संसत उस वक्त काम नहीं करें मतलब संसत बैठी नहीं थी बैठा के चल नहीं रहे तो notification निकला और संसत सत्र के अनुपस्तिती में जो जो notification निकला इसको मैं यहां लेकर आया हूँ जो आज सदं के चर्चा के लिए मैंने आप सब के सामने रखा है मेरा सभी पक्स के सदस्यों से विनन्ती है कि चुनाव जितने के लिए किसी समर्थन हासिल करने के लिए किसी पक्स का विधेग का समर्थन करना या विरोध करना ऐसी राग्मिती नहीं करने चाहिए नय गटवंदन बनाने के अनेक प्रकार होते हैं विधेख और कानून देश के बले के लिए लेकर आते हैं इसका विरोध या इसका समर्थन भी देश के और दिल्ली के बले के लिए करना चाहिए अगर हमारी राजबीती में थोड़ी स्विक्रूती कम है तो सबको मिलाना है दिल्ली का जो होना है वो हो जितना ब्रश्टाचार होना है वो हो मंत्री कुछ भी करें मुख्यमंत्री करोडों के बंगले बनाए मगर हम विपक्स में रहते हुए समर्थन करेंगे क्योंकि हमें गटवंदन बनाना है इस तरह से नहीं सोचना चाहिए मेरी अपील है मेरी अपील है मेरी अपील है विपक्स के सदस्यों को कि आप दिल्ली की सोचे एलाइंस की मत सोचे एलाइंस से फाइदा नहीं होने वाला ह एलाइंस होने के बाद भी पून बहुमत से नरेंद्र मोधी प्रदान मंत्री बनने होगे इसलिए इसलिए एलाइंस के कारण जन्ता के हितों की बली मत चड़ाइए जन्ता सब देख रही है एलाइंस करकर आप अगर ऐसा सोते हो कि जन्ता का विश्वास हासिल कर दिया जाएगा जन्ता का विश्वास आपको मिला था मगर जीस तरह से दस साल यूपिये ने सासन चलाया बारा लाग करोड के गपले गोटाले करे इसलिए आज वहाँ बैठे है और मैं फीर से कहना चाहता हूँ दिल्ली सरकार के गपले गोश्टाले ब्रश्टाचार को प्रचिन रूप से एलाइंस की गरज के कारण मदद करे हो पूरा देश देख रहा है और पूरा देश चुनाव में इसका हिसाब कुदार करेगा मानेवर मैंने ये सदन के सामने रखा है बिल्को मेरा सभी से निवेदन है कि एलाइंस के मद्य नजर इस पर अपना भी प्राइम न करे देश के और राददानिक छेत्र के भले के लिए निट्रालिटी से बात करे और वैसे भी मैं बता देता हूं विसेश कर कॉंग्रेस पार्टी वालों को कि ए बिल पारित होने के बाद वो एलाइंस में आपके साथ आने वाले नहीं है तो जो सच है वो करिए इतना अपिल कर गए यही बात के समाब करें